नमस्कार स्वागत है आपका प्राइम टीवी पर शुएता के साथ में जहां एक तरफ योगी सरकार मजबूत कानून व्यास्ता की बात करती है तो वहीं सरकार में ही एहमपत पर बैठे लोगों के संबंद इखुले आम लोगों पर हमला करते हैं और जान से माणने की धमकी देते नजर आते हैं ऐसा ही एक मामला लकनो ग्रामे ड़िस्तत मोहनलाल गंज धानाशेत्र का है जहां एक दरजा प्राप्तर राजमंतरी के बैटे ने एक समाद सेवी सचन तिवारी के साथ मार पीट करने के बाद उसको जान से मारने की धमकी दी आपको बता दे कि पार्किंग के एक विवात के चलते दर्जा प्राप्तर राज्य मंतरी के पुत्र का दावा करने वाले विवेक तिवारी निवासी जबरॉली महुनलाल गंज से समाजवादी आमित तिवारी के भाई सचन तिवारी के साथ मार पीट की और खुले आम जान से मारने की धमकी भी दी गए फिलाल इस मामले में थाना महुनलाल गंज में तहरीर दी गए है पर दोड़ी आप थोड़ा तमीज से बात करिएगा उन्हों का नहीं मैं मंतरी को लड़का हूं जो करना कर लो जाके उसके बात यह हुआ कि मुझे मानने लगे दो तिन थपड़ हमने उनको ड़के दिया फिराएं घर अमारे नीजी आवास पर तीन चार लोक लेके आए अपना कट्टर जो लेके आए उन्दों यह पाया मैं मंतरी के लंड़ा तुम हमको जान नहीं मैं मंतरी के लंड़ा हूं मैं कुछ भी कर सकता तुमको मार भी सकता तो मैं खांदांग देख लूँगा और जो पॉलिटिक्स कर रहे हो पॉलिटिक्स तुम्हाई चचलें दूँगा मैं यह चाहता हूं चोटे भाई सचिन तिवारी के उपर जान लेवा हमला हुआ है और इस हमले की मैं निंदा गरता हूं जिस तरह यह राजनेतिक सडियंत मत्री में रूप देके हमला हुआ है यह ठीक नहीं है सासन सत्ता में मगरूर मंत्री के बेटे ने जो हमला किया है रात्र में मेरे भाई कि गाड़ी रुख आके यह ठीक नहीं हुआ है कि में और में बता देना चाहिता हूं कि मानिमुक्त मंत्री जी विकास कारणे स्थां DR 76 और विकास की जो गंगा भार है हैं ऐसे मंत्रि उनकी विकास की गंगा रोक रहे हैं मंत्रि जी के बेटे का जो अभी फ्रकरण आया प्रगास में वो गारी खड़ी करने के लिए ब्यवाद हुआ था उसमें अभी कोई तहरीर नहीं है देश जुनिया की तमाम घबरों के साथ बने रही है प्राइम टीवी पर ममस्कार कि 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 अंथ जो है झाल